दोस्तों एक बर फिर आपका स्वागत है विनंदने आपके अपनी यूट्यूब चैनल अरेयन इस्चूट लाहबाद में दोस्तों जैसा कि थोमलिल देख पा रहे हैं आप सभी के बीच में माध्यमिक सिछा विभाग भरती दोज़र चोबिस के अंतरगत एक बड़ी अपड 2230 पदों का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया जा रहा है सबसे बड़ी चीज यह है कि जो 2230 पदों के लिए नोटिफिकेशन आएगा वो आपकी समविदा के आधार पर यानि आउट सोर्सिंग के आधार पर आपकी जो भरती प्रक्रिया है वो कराई जाएगी आगे य योगिता के बारे में अगर हम बात करें तो योगिता हलाकि अभी ये चीज तो डिसाइड नहीं है लेकिन अधिक्तम चांसिस कहे जा रहे हैं कि बारहमी पास हो सकती है या इस से अपर लेबल ग्रेजुवेशन हो सकती है ठीक है बाकि इस से ज़्यादा आपकी कुशने कि प्लीज अगर चैनल पर पहले वार विजट किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब रोड करेंगे सबसे पहले इस पेपर कटिंग को हम आपको दिखाना चाहेंगे जिसका आप बेसबर से इंतजार कर रहे हैं देखिए आपके बेस पेपर कटिंग लगी है सबसे उपर कहा जा रहे हैं माध्मिक जो है सिख्षा विभाग या सिख्षा में जल्द भरे जाएंगे समोग्ग के 22,000 से अधिक पद अब इसके अंद्र गत कहा जा रहा है कि माध्मिक सिख्षा विभाग में समोगं के 22,230 पदों को सीग्र भरने की तयारी है यह सभी वर्तियां आउट् मंदला युक्त को दिसन इरदेशन में भरती अभियान चलाया जाएगा अभियान को पारदर्सी तरीके से पूरा कराने के लिए विभाग जो है अधिकारियों के साथ मंदला युक्त द्वारा नामित विभागों के अधिकारियों के एक समिती बनाई जाएगे जो भरतीयों क पूरा कर प्रदेश के मादमिक शिख्छा विभाग में समूह घह के अन्य सभी रिक्तिपद भरे जाएंगे, ये सभी रिक्तिपद राज्की और साहिता प्राथ मादमिक विद्यालियों के हैं, जिनें इस साल सितंबर के अंद तक बढ़ दिया जाएगा, उलेकनी हैं कि माद साहायता प्राप्त मादमिक विद्यालियों में जो है 22,026 पड सुविकृत हैं इन सुविकृत पदों में 50,50 से कम Elijah hi no प्राप्त मादमिक विद्यालियों में और 46,6 परिचारक पद 830,re 50, साहेता प्राप्त माधिमिंग विद्यालियों 22,152 पद्रिक्त हैं बताया जाता है कि समूह ग में जो है नियुक्ति के लिए सरकार के और से नियमावली तयार की जा रही है सिख्षा सिवचेन आयो की परिधी से इतर जो है जितने भी समूह ग के रिक्ति पद है उन्हें बेनिरधारित प्रक्रिया के माध्यम से बढ़ा जाएगा वर्तमान समूह में या वर्तमान समूह गह के 41,136 पद रिक्त हैं जो स्विक्रित पद 1,32,89 का जो है पचास प्रिसस से भी कम है यानि यहाँ देख सकते हैं आपके बीच में माध्यमिक सिक्षा बिभाग के अंतरगत जो है 22,230 पदों का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया जा रहा है चैन प्रक्रिया पर भी आपने देख लिया सबसे बड़ी चीज यह है कि इस बड़ती प्रक्रिया को जो है आउट्सोर्सिंग के माध्यम से यनि समविदा के आधार पर बढ़ती के जाएगे फिलाल के लिए इसका जो भी नियम कानून का एदा होगा ओफिसल नोटिफिकेशन आने के बाद ही वो चीज़ें तै हो पाएंगे हाला कि अगर और भी कोई नोटिस आती है तो बिल्कुल हम चैनल की माध्यम से आप सभी को इन्फॉर्म करने का प्रयास जरूर करेंगे